Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक baby girl की half sweater. इसका फुल ट्यूटोरियल आपको part -1 और part-2 में मिल जाएगा। आज मैं बताऊंगी आपको इससे अगर आपको छोटा बनाना है या इससे बड़ा बनाना है तो आपको कितने फंदे लेने हैं और कैसे उसकी लंबाई और चौड़ाई रखनी है, ठीक है। सबसे पहले बात करें तो इसमें टोटल ऊन हमारी 75 ग्राम लग गई है, ठीक है। 75 ग्राम का मतलब है, ये देखिए, ये baby wool हमने यूज़ की थी, इस तरह के तीन हमारे गोले लग गए हैं इसमें, ठीक है। एक्स्ट्रा हमारा थोड़ा सा वाइट कलर लगा हुआ है। और देखिए बिल्कुल सेम तरीका तो नहीं रहता सबका बनाने का, किसी का हाथ ढीला होता है, किसी का टाइट होता है। तो धागा जब भी हम बनाते हैं, फंदे बनाते हैं, तो किस कोई धागे को खींच के बनाता है, थोड़ा ढीला कोई लेके बनाता है, ठीक है। तो उससे क्या होती है, थोड़ी ऊन कम या ज़्यादा लग जाती है। मैं इसकी, इस sweater की बात करूँ तो इसमें टोटल 75 ग्राम ऊन लग चुकी है, ठीक है। तो आप इसमें पूरा 100 ग्राम ले लीजिएगा। 100 ग्राम लेंगे तो इसमें आपके अगर एक गोला आपका इस तरह का बच भी गया तो आपके सॉक्स भी बन जाएंगे, ठीक है। नहीं तो आप अगर इसमें तीन ही लेंगे, 75 ग्राम बिल्कुल बराबर लेंगे तो हो सकता है आपका थोड़ा कम भी हो जाए। अगर आपको छोटी बनानी, इससे थोड़ी छोटी बनानी हो तो आप 75 ग्राम तीन गोले ले सकते हैं, और इतना ही बनाना हो तो हो सकता है आपका थोड़ा सा ज़्यादा या कम लग जाए, ठीक है। तो कभी भी हो एक्स्ट्रा ऊन लेके चलिएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको मैं इसका मेज़रमेंट बता देती हूँ। आप अपने baby के sweater से देख लीजिए आपको कितना लंबा और कितना चौड़ा ये चाहिए, ठीक है। देखिए 11.5 इंच की इसकी टोटल लंबाई है, और यहाँ से अगर चौड़ाई देखें तो लगभग 9 इंच के आसपास है, ठीक है। साढ़े आठ इंच, साढ़े आठ इंच इसकी चौड़ाई है। अगर इसको थोड़ा सा ये देखिए स्टिचेबल भी है, ठीक है, इस तरह से है। तो देख लीजिए, अगर आपको सेम तरीके से बनाना है तो सेम आपको जितने फंदे लिए हैं वही देना है, और अगर आपको इससे थोड़ा सा छोटा बनाना है तो आप क्या करेंगे, वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा part -1 और part-2। अगर आपको इससे एक साइज छोटा बनाना है तो इसमें 5 फंदे कम कर लीजिएगा। 60 फंदे हमने बैक साइड में दिए हैं तो आपको 55 फंदे बंद, अ, देने हैं। फ्रंट साइड में भी आपको तीन-तीन फंदे कम कर लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लगभग 38 फंदे दिए थे, तो 3 फंदे यहाँ पे, 3 फंदे यहाँ पे कम कर लेने हैं। और लंबाई देख लीजिए आप, लंबाई किस हिसाब से बनाएंगे, ये मैंने गिन के भी बताए हैं आपको, अ, उसमें वीडियो में। तो यहाँ से यहाँ तक इसकी 7 इंच की लंबाई है, तो आप इसको 5 इंच कर लीजिए, ठीक है। 5 इंच की लंबाई कर लीजिए। और आर्म होल की लंबाई यहाँ पे साढ़े चार से पाँच, साढ़े चार इंच है, तो आप इसको 4 इंच कर लीजिए, क्योंकि ये चीज़ हमारी बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। तो वैसे ही सेम लेंथ ये भी होनी चाहिए, आपकी चौड़ाई भी एकदम बराबर आ जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका, newborn baby के लिए जो मेज़रमेंट है और जो फंदे हैं, ठीक है। ये आपके छः महीने से एक साल के बच्चे को आ जाएगा तो ये तो आप सेम तरीके से देख लीजिए। और इससे एक साल से डेढ़ साल, दो साल तक के बच्चे के लिए बनाना है तो आप बैक साइड में सिक्सटी फंदे हैं ना, सीधे आप दस फंदे बढ़ा दीजिए, ठीक है। सेवेंटी फंदे कर लीजिए, सेवेंटी फंदे पीछे कर लेंगे आप, और यहाँ पे आपको पाँच पाँच फंदे यहाँ पे बढ़ा लेने हैं। तो थर्टी एट फंदे यहाँ पे हैं, आपको कितने कर लेने हैं, थर्टी एट में आपको फोर्टी थ्री फंदे कर लीजिए, फोर्टी थ्री इधर, फोर्टी थ्री इधर, ठीक है। लेंथ आप इसमें दो इंच बढ़ा लीजिए, यहाँ से जैसे कि मैंने बताया आपको सात इंच है तो आप आप नौ इंच बना सकते हैं इसको, और ये भी आप एक इंच बढ़ा लीजिए, ठीक है। पाँच इंच, यहाँ पे चार साढ़े चार इंच है तो आप इसके अकॉर्डिंग एक इंच बना लीजिए। और जो ये शोल्डर में जो फंदे रखे हैं ये लगभग हमारे एक साल और दो साल के बच्चे के लिए इतने ही रहेंगे। हो सकता है तो आप एक दो बढ़ा सकते हैं, नहीं तो आप इतने ही रखिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे फंदे थे ट्वेंटी वन, हो सके तो आपको ट्वेंटी फाइव तक ही फंदे रखने हैं शोल्डर में, इससे ज़्यादा नहीं रखने। ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन है, twenty two, twenty three, twenty four इस तरह से रख सकते हैं शोल्डर में, ठीक है। तरीका यही रहेगा, आपको वीडियो ज़रूर देखनी पड़ेगी अगर आपको बड़ा बनाना है। तो दो साल से तीन साल के बच्चे के लिए बता देती हूँ, यहाँ पे हमको सेवेंटी फाइव फंदे लेने होंगे, ठीक है। सेवेंटी फाइव फंदे बैक साइड में लेने होंगे, फ्रंट साइड में हमको सात इधर और सात इधर फंदे बढ़ा लेने हैं, ठीक है। और लेंथ हमको देखिए आप अपने बच्चे के हिसाब से भी रख सकते हैं, और अगर हम दो से तीन साल के बच्चे की बात करें तो उसको दस इंच तक आ ही जाएगा, ठीक है। दस इंच ये होना चाहिए, साढ़े छः, पाँच या साढ़े छः इंच, साढ़े पाँच या छः इंच आर्म होल होना चाहिए, ठीक है। तीन से चार तक की baby के लिए बैक साइड में एट्टी फंदे ले लेंगे हम, और फ्रंट साइड में हम यहाँ से दस और यहाँ पे दस फंदे बढ़ा देंगे, मतलब थर्टी एट है तो फोर्टी एट यहाँ कर देंगे, फोर्टी एट यहाँ कर देंगे, ठीक है। चार से पाँच साल के लिए भी हम सेम फंदे लेंगे, लेकिन लंबाई बढ़ा देंगे, लंबाई बढ़ जाएगी। और baby आपका हेल्दी है या थोड़ा कम हेल्दी है उस हिसाब से भी आप sweater देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पाँच फंदों में एक इंच का फ़र्क आ जाता है। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि पाँच फंदे कम कर लीजिए यहाँ से, तो ये देखिए ये जो नौ इंच है हमारा ये दस इंच में आ जाएगा अगर पाँच फंदे बढ़ाएंगे। अगर दस फंदे बढ़ाएंगे तो ग्यारह इंच में आ जाएगा, ठीक है। तो आप वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, वीडियो देखेंगे तो तब आपके समझ में आ जाएगा कि कैसे बनाया है। बाकी फंदों का मैंने आपको बता दिया है किस तरह से आपको फंदे लेने पड़ेंगे और फंदे एडजस्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपके टोटल ही। और इसमें ऊन मैंने बता दिया आपको, और ग्यारह नंबर के नीडल से टोटल बना हुआ है।
sweater बनाइए आप और कहीं पे भी आपको कोई भी प्रॉब्लम होती तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगी, ठीक है। तो कैसी लगी आपको ये sweater ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नए हैं चैनल में, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको नई वीडियो के साथ नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।